हेलो फ्रेंड्स, मेरी टेरेस garden में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मुझे पौधे लगाना बहुत पसंद है। मैंने ज़ीरो से शुरुआत की थी और अब जाके मेरे इतने सारे पौधे हुए हैं और इन्हें देख के मुझे बहुत ही खुशी होती है। अगर आपको भी पसंद है तो आप भी लगाना शुरू कीजिए। तो आज मैं बताऊंगी आपको जेड प्लांट के बारे में। जेड प्लांट बहुत हार्डी प्लांट होता है और इस पौधे को कैसे लगाना है, इसकी मिट्टी कैसे तैयार करनी है और ये एक बहुत ही लक्की प्लांट्स होता है, तो इसे आप अपने घर में ज़रूर लगाइए। और किसी कारण ये मेरा पौधा जेड प्लांट का मर गया है, आप देख सकते हैं ये गल चुका है। तो आपके साथ ऐसा ना हो तो इसलिए मैं आपको बताऊंगी इसके कई सारे टिप्स कि आपका पौधा ख़राब ना हो। तो मैं जब इसकी शुरुआत में कटिंग्स लगाई थी तो मुझे नहीं पता था कि इसकी मिट्टी कैसी होती है और ये पौधा कैसा, मतलब कैसा इसको चाहिए, धूप चाहिए, पानी चाहिए कि क्या चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं पता था। तो मैं इसकी कटिंग्स लगा दी थी और अब जाके मुझे पता चला है जब मेरा पौधा मर गया है। तो यहाँ पे मेरा पौधा सड़ गया है, तो कोई बात नहीं, मैं इसे फेंकूंगी नहीं। इसकी जितनी सारी कटिंग्स होगी मैं इसे लगा दूंगी और उसके बाद मेरे नए नए पौधे इस कटिंग से तैयार हो जाएंगे। तो बहुत ही ईजिली ये लग जाते हैं, किसी भी मौसम में इस पौधे की आप कटिंग्स लगा सकते हैं। तो इसके लिए मैं सबसे पहले मिट्टी तैयार करूंगी। बरसात का दिन है इसलिए मिट्टी गीली है और इसमें मैंने मिलाया है गोबर की खाद, रेत, बालू, आप कुछ भी मिला सकते हैं, और मिट्टी, इन तीनों को मैंने इसमें मिला दिया है। इसकी मिट्टी एकदम वेल ड्रेन होनी चाहिए, यानी कि इसमें पानी ज़रा सा भी ना अड़े। और इस पौधे को हमें धूप में रखना चाहिए क्योंकि एक हार्डी प्लांट्स है, अगर इसमें दो तीन दिन पानी नहीं देंगे तो भी ये चलेगा। अगर आप ज़्यादा पानी इसमें देंगे तो इसकी पत्तियां गल के गिर जाएंगी और आपका भी पौधा सड़ जाएगा। तो इसकी मैं कटिंग्स लगा दूंगी और इससे नए नए पौधे मैं तैयार कर लूँगी। और मैंने ऐसे ही करके बहुत सारे पौधे तैयार किए हैं जेट्स प्लांट्स के, वो मैं आपको दिखाऊंगी अभी। तो सबसे पहले मैं इसकी मिट्टी तैयार कर ली हूँ, देखिए। और ये देखिए इसकी रूट्स भी निकल गई हैं, ये टूट गया था तो मैं इसे लगा दी थी, तो मैं फिर से इसको लगा दूँगी। इससे कई सारे पौधे हमारे तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए मैं कटिंग सारी लगा दे रही हूँ। और ये मेरा प्लास्टिक का गमला था, तो प्लास्टिक का गमला मैं ज़्यादा नहीं ख़रीदती हूँ क्योंकि प्लास्टिक के गमले बहुत ही बेकार होते हैं, एक साल में ये ख़राब हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए ये धूप पानी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए मैं इसे फेंक देती हूँ। ये टूट गया है मेरा गमला और मैं सारी कटिंग्स को लगा दी हूँ। और यहाँ पे देखिए अब मैं इसमें जब पानी डालूँगी तो ये थोड़ा सा भी पानी नहीं रुकेगा इस गमले में। तो ऐसे ही मिट्टी चाहिए इसको, वेल वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए रहता है।
तो मैंने ऐसे करके अब मिट्टी तैयार की है, कटिंग्स लगा दिया है और जब इसकी ग्रोथ हो जाएगी तो मैं अलग अलग गमले में लगा दूँगी। इससे मेरे कई सारे पौधे तैयार हो जाएँगे। और यहाँ पे आप देखिए मैंने इसी तरीके से बहुत सारे पौधे तैयार किए हैं। मात्र एक साल में इनकी ग्रोथ हुई है। यहाँ पे देखिए एक साल के पौधे हैं और इनकी कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है। तो जेड प्लांट्स का पौधा आप इस, इनको धूप में ज़रूर रखिए। ये इंडोर प्लांट्स नहीं है, आउटडोर प्लांट्स हैं और इनको धूप की ज़रूरत होती है। ओवर वाटरिंग ना करें। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।